Hello students, how is your exam preparation? कैसी चल रही है आपकी एग्जाम की तैयारी? अभी जो टाइम है ये तो आपका एग्जाम का टाइम है ना। किसी का boardexams हैं तो किसी के school में ईयर एंडिंग EXAMS हैं। तो आज के वीडियो में कुछ ऐसा टिप्स हम आपसे शेयर करने वाले हैं जो आपको कॉन्फिडेंट तो बनाएगा ही, साथ-साथ आपको एग्जाम स्ट्रेस फ्री भी कर देगा। और अगर इन टिप्स को आप अपने डेली लाइफ में अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे तो आपका मार्क्स जो है वो 10 से 20% तक का इंक्रीज हो जाएगा, ये GUARANTEED है। So here it comes the first one. First जो है वो टाइम मैनेजमेंट है। टाइम मैनेजमेंट मतलब आपका जो टाइम है, मतलब आपका जो school टाइम है, ट्यूशन टाइम है, खाना पीना, रेस्ट करना, इन सबको छोड़ करके आपका जो पर्टिकुलर study टाइम है, आपको उन टाइम्स को सबसे पहले शेड्यूल कर लेना है। आपका जो SELF STUDY टाइम है उसको सबसे पहले आपको शेड्यूल कर लेना है। मतलब कि कौन सा वाला टाइम पे आपका खुद को पढ़ने के लिए टाइम मिल रहा है या रिवीजन करने के लिए टाइम मिल रहा है, वो वाला टाइम सबसे पहले आपको नोट डाउन कर लेना है। शायद मान लीजिए कि सुबह आपको 2 घंटा मिल रहा है ऐसा SELF STUDY के लिए, या शाम को आपको 4 घंटा मिल रहा है, तो ये कुल मिला के एक दिन में आपको 6 घंटा मिल रहा है SELF STUDY के लिए, जहां पे सिर्फ आप पढ़ेंगे, आप खुद पढ़ेंगे और या तो रिवाइज करेंगे या तो पढ़ाई का प्रिपरेशन करेंगे या तो आप रेडी करेंगे आपके सब्जेक्ट्स को। ये वाला टाइम जो है ये आपको सबसे पहले शेड्यूल कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, जो सेकंड टिप में है वो आपकी जो study मटेरियल है उसको अरेंज करना है। आपका जो टाइम निकला है, आपका जो SELF STUDY का टाइम निकला है, उसके अकॉर्डिंग आपको आपके सिलेबस को अभी अरेंज करना है कि कौन सा डे में कौन सा टाइम पे किस सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक आपको कवर करना है। ये सबसे पहले आपको शेड्यूल कर लेना है, ताकि जो हिफाजत है, ताकि जो आपके मन में टेंशन है कि ये वाला हम कब करेंगे, ये वाला टॉपिक कब करेंगे, कि मैथ का वो वाला चैप्टर कब करेंगे, साइंस का ये वाला चैप्टर कब करेंगे, हिस्ट्री का वो वाला चैप्टर छूट रहा है, ये जो टेंशन है ये आपका खत्म हो जाएगा अगर आप इन सारी चीजों को शेड्यूल कर लेंगे। जितना भी आपको टाइम मिल रहा है, जितना भी प्रॉपर आपका SELF STUDY का टाइम मिल रहा है, उनमें आपको शेड्यूल कर लेना है कि किस दिन में कौन सा टॉपिक, कौन सा सब्जेक्ट का कौन सा टॉपिक आप कवर करने वाले हैं। ये आपने शेड्यूल कर लेना है, बिल्कुल एक रूटीन बना लेना है। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स, उसके बाद जो है डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना है। मतलब आपका जो डिस्ट्रैक्शन है उसको दूर करना है। आज के दिन में सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन क्या है? यस, यही है आज के दिन में सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन, मोबाइल फोन। आपका जो मोबाइल फोन है वो आपके study टेबल से, आपका study रूम से बहुत दूर जाके रखना है। या तो आप अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ कर दीजिए या फ्लाइंग मोड में कर दीजिए, ताकि उसका नोटिफिकेशन टोन भी आप तक ना पहुंचे। और, अ, टीवी जो है आपका, टीवी के, टीवी से भी आपको दूर रहना है, आपका जो गेम्स हैं उससे भी आपको दूर रहना है। बस उन टाइम में जब आपका जो SELF STUDY का टाइम आपने निकाला हुआ है उस टाइम तक।
तो ये जो सारे डिस्ट्रैक्शंस है इस, इनसे आपको दूर रहना है। और फ्रेंड्स क्या करना है आपको पढ़ने के लिए जो भी चीज आपको चाहिए हो, लाइक बुक्स, आपके रेफरेंस बुक्स, आपके एक्सरसाइज कॉपीज, आपके नोट्स, आपके पेंसिल्स, आपके पेन्स, इरेजर्स, जो भी सारी चीजें आपको चाहिए हैं वो सब आप पहले से अरेंज करके फिर आप पढ़ने के लिए बैठे। यहाँ तक कि वाटर बॉटल भी आप सब पहले रख अपने टेबल के पास रख दीजिए, ताकि ऐसा ना हो कि पानी पीने के बहाने आप किचन का चक्कर लगा के आ जाए। तो ये भी अलाउड नहीं है पढ़ाई के टाइम पे, ये भी एक तरह का डिस्ट्रैक्शन है, तो इनसे आप दूर रहिए। तो अब ये हो गया अपना, अपने टाइम मैनेजमेंट कर लिया, आपने अपना शेड्यूल बना लिया है कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, आपने डिस्ट्रैक्शंस भी दूर कर दिया। अब आप पढ़ने शुरू कर दिया है, आपने पढ़ना चालू कर दिया है। अब क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी सब्जेक्ट्स आप पढ़ रहे हो उसका आप नोट्स बनाते हुए चलिए, उसका जो मेन पॉइंट्स है, उसका जो की फीचर्स है, उसको आप लिखते हुए चलिए आपका एक रफ कॉपी पे या आपका एक एक्सरसाइज कॉपीज पे, ताकि जो भी आप पढ़ रहे हो वो आपके दिमाग में रजिस्टर होता रहे। अगर आप लिख लेंगे तो दिमाग उसको बहुत जल्दी रजिस्टर कर लेगा और वो याद रखने में आपको आसानी होगी। सारे की फीचर्स, सारे डेट्स, सारे जो मेन पॉइंट्स है वो आप सीरियली लिखते हुए चलिए, तो आपको जल्दी उसको मेमोराइज करने में आसानी होगी, आप बहुत जल्दी उसको मेमोराइज कर पाएंगे। नंबर फाइव में मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप जो भी पढ़ रहे हो उसका आप एक पिक्टोरियल मेमोरीज बनाते हुए चले। मान लीजिए कि आप साइंस पढ़ रहे हो, तो साइंस में जो आप पढ़ रहे हो उसका एक डायग्राम बनाते हुए चलिए या चार्ट्स बनाते हुए चलिए। आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो मैप्स बनाते हुए पढ़िए, मैप्स का हेल्प लेते हुए पढ़िए। या आप मान लीजिए कि मैथ्स का मैथ्स सॉल्व कर रहे हो तो मैथ्स में जो प्रॉब्लम्स है उसको भी आप पिक्चर्स में कन्वर्ट करके लीजिए, ताकि आपको समझने में प्रॉब्लम जो है वो समझने में बहुत आसानी हो। क्योंकि हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो ब्रेन है वो पिक्टोरियल जो मेमोरीज है उसको बहुत अच्छी तरह से रजिस्टर कर सकता है, रिमेम्बर कर सकता है और रिकॉल भी कर सकता है। म-, म-, मतलब कि आप अगर दस डेटाज ऐसे आप रीड कर लोगे, दस, अ, जो है आपका फैक्ट्स अगर आप रीड कर लोगे तो एक घंटे बाद उसमें से आपको दो तीन याद आएंगे। या फिर अगर आपने अगर अपने दस पिक्चर्स आपने रीड कर लिया, दस पिक्चर्स आपने देख लिया, तो एक घंटा बाद आपको उनमें से छह सात पिक्चर्स याद आ जाएगा कि आपने कौन-कौन सा पिक्चर्स देखे थे। तो हमारा दिमाग जो है, हमारा ब्रेन जो है, ऐसे ही काम करता है। ये जो पिक्टोरियल मेमोरीज है उनको बहुत ज्यादा रजिस्टर कर पाता है और उसको बहुत ज्यादा याद भी रख पाता है।
तो अगर आप पढ़ते हुए उसका इमेज बनाते हुए चले, आप उसका जो पिक्चर्स बनाते हुए चले, चार्ट्स बनाते हुए चले, डायग्राम बनाते हुए चले, तो वो आपको याद रखने में और रिकॉल करने में बहुत ही आसानी होगी, बहुत ही आसानी होगी। ये पढ़ा पढ़ने का एक बहुत ही शानदार टिप्स है, इसको आप जरूर अप्लाई करिए। नेक्स्ट मैं बताना चाहूंगी, पढ़ने के साथ साथ आपको न्यूट्रिशियस खाना भी खाना है, बहुत पानी भी पीना है और एक अच्छा सा रेस्ट भी लेना है। स्लीप भी बहुत आपको गुड टाइम पे सो भी सो भी जाना है, क्योंकि अगर आपका दिमाग रेस्ट नहीं करेगा तो ये बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे पाएगा। एग्जाम का जो स्ट्रेस है, आपका पढ़ाई का जो लोड है, इन सबसे आपको निकलने के लिए आपको प्रॉपर रेस्ट की भी जरूरत है। हेल्दी खाना खाइए और प्रॉपर रेस्ट भी लीजिए। लास्ट में मैं बताना चाहूंगी कि आपने खुद पे, आपने जो पढ़ाई की है, आपका जो खुद की एबिलिटीज है, आपके जो सेल्फ एबिलिटीज है, उस पे आप भरोसा रखिए, सेल्फ कॉन्फिडेंट रहिए, ताकि आप एग्जाम हॉल में जाके बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएं। क्योंकि आपने जो प्रिपरेशन किया है, आपने जो study की है, आपने जो मेहनत की है, वो जरूर आपका साथ देगा और उस हिसाब से आप एग्जाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। So all the best to all of you for your exam, upcoming exam. और अगर आपको और भी किसी चीज के लिए भी आपको सहायता की जरूरत हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thanks for watching.